कोन्टिनियू साइदें. अच्छा, रेग्रेशन बेसिकली होता क्या है? डेग्रेशन बेसिकली स्टरिस्टिकल टेखनीक है जो कि दो चीजों के दरम्यान आपको रिलेशनशिप बताती है कि एक variable की change होने से आपके पास दूसरा variable पर उसका क्या effect आता है जैसे कि आप ले ले अगर आप sales ले लेते हैं तो sales पे आपके पास advertising का क्या effect आता है ठीक है तो आप जितनी advertising कम या ज्यादा करेंगे उसमें आप sales के उपर उसका वो देखेंगे कि उसकी advertising ज्यादा करने से sales पे क्या impact आ रहा है तो यह दोनों चीज़े जब हम देखेंगे तो यह basically जब उसको quantitative अंदाज में देखेंगे तो वो हमारे पास हम regression के थ्रू देखेंगे कि sales में कितनी improvement हो रही है due to the increase or decrease in the advertisement तो यह चीज हम लोग इस तरह देखते हैं इधर भी यह ही लिखेंगे कि regression is a statistical technique used to show the changes caused by one variable on an other variable अब इधर यही है इसमें आगे भी यही लिखा है कि it means here the researcher want to find the impact of one variable on an other variable अब होता क्या है जो हमारे पास ही regression line भी हुई है y is equal to beta naught plus beta x plus mu यह mu जो है यह basically error term होता है error term क्या होता है कि अब हम y क्या होता है y हमेशा हमारे पास dependent variable होता है और x क्या होता है हमारे पास independent variable होता है अब हमने जो sales और advertising की example लिए है इसमें sales आपके पास जो है dependent है क्योंकि वो change हो रहा है due to the change in the level of the advertisement तो जितना आप advertisement को कामियाँ ज्यादा करेंगे वो आपका independent variable है उसकी वज़ा से आपका dependent variable sales कितना change हो रहा है यह आप regression के through देखेंगे अच्छा आपकी sales जो है वो सिरफ advertisement की वज़ा से change नहीं होती है किसी और वज़ा से भी वो increase या decrease sales आपकी ज्यादा या कम हो सकती है जिसमें आप लोग और factors भी ले लेते हैं जैसे कि कोई आपके पास substitute ले लें कि उसकी वो आपके पास substitute जो था उसका वो available नहीं है या आपके पास कोई seasonal product है उसकी वज़ा से season ऐसा है कि उसके demand ज्यादा हो रही है तो यह other factor जो है यह basically हमारे पास यह जो mu है mu को हम error term कहते हैं वो बाकी चीज़े जो है उस सारे का impact जो है हम mu पे डाल देते हैं और हम कहते हैं कि हम अपने research में सिरफ sales के उपर जो है advertisement का जो effect है वो देखना चाते हैं इस beta not का क्या मतलब होता है beta not का मतलब है कि let's suppose अगर advertisement भी नहीं है तब भी इस product की sale तो हो रही है ना तो वो जो fixed level of sale है that is called the beta not कि अगर advertisement ना भी हो तो इस product की इतनी sale है पर अगर आप advertisement add करें तो उससे आपके पास sales इतना increase या decrease होता है तो यह हमारे पास basically इस regression line का मतलब है अच्छा फिर regression आपके पास होती कितने डाइब की है दो type की आपके पास regression है एक तो आपके पास simple है और दूसरी multiple है दोनों में difference किया है अब जैसे मैंने इधर अपने एक ही independent variable दी है एक independent variable का मतलब क्या है कि मैं sale के ऊपर सिरफ और सिरफ किसका effect देखना चाहरे हूं मैं सिरफ और सिरफ advertisement का effect देखना चाहरे हूं तो यह जो एक dependent एक independent variable है वो हमारे पास क्या है simple linear regression है अच्छा पिर multiple regression किसे कहते है multiple regression ये कि मैं इधर अपने independent variable को एक से ज्यादा कर दूँ यानि x1 कर दूँ x2 भी कर दूँ मेरे पास यानि मैं वो भी ले लेती हूं let's suppose जो advertisement है वो भी ले लेती हूं साथ मैं availability of the product भी ले लेती हूं अब मैंने दो independent variable ले लिए और उसका मैं sales के उपर effect देखना चाहती हूं तो ये मेरे पास multiple regression है अच्छा अगर आपने एक और वर्ट पे गोर दिया हो जिस पे लिखा हूँ है linear linear का आपके पास इधर मतलब क्या होता है कि आपके पास ही जितने भी parameters है parameters is your beta naught and beta 1 अब इस equation में अगर जो उपर regression वाली simple regression वाली equation लिखी हूई है इसमें beta naught और beta 1 ये हमारे parameters है इनकी power जब 1 होती है तो हम कहते हैं कि ये हमारे पास क्या है linear regression है हम irrespective of the facts के variables हमारे पास variables कौन कौन से है x1, x2 ये independent variables हम इनकी power से बालातर हो के हम देखते हैं कि हमारे पास जो parameters है इस क्या वो क्या है power क्या है जब इसका power 1 होता है तो हम कहते हैं कि हमारे पास ये linear regression है तो ये तो हमारे पास कुछ बाते हो गई regression से relevant अच्छा फिर आगे हम लोग दूसरे उस पे जाते हैं जो के हमारे पास multiple regression के बारे में थोड़ा सा बताया हुआ है कि वहाँ पे more than two independent variable हो गए जो के मैंने बता भी दिया है फिर आपके पास आया है कि इसमें सारी वही बाते की गई हैं जो हम देख चुके हैं with an example इन्होंने थोड़ा से explain किया है जैसे organizational performance पे किस किस चीज़ का effect होता है beta not is your इसको हम क्या कहते हैं intercept कहते हैं intercept beta not is your intercept which is your fixed organizational performance और उसके साथ ही फिर उस पे beta 1 नो ने क्या लिया है organization justice लिया है beta 2 क्या लिया है organization politics लिये आप जैसर्फ में नहीं मैं second page पे हूं क्या ये show हो रही है page term नहीं हो अच्छा page